दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है नीचे की तरफ एक folio number करके लिखा हुआ है, जो कि मेरी एसआईपी का, मेरे mutual fund में इन्वेस्टमेंट का folio number है। अब आप कैसे अपना folio number निकाल सकते हैं, कोई भी आपका पर्पस हो, बहुत ही ईजिली मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा। ये groww एप्लीकेशन है जिसके ऊपर मैं एसआईपी करता हूँ। सबसे पहले तो मैं ऐप किल कर देता हूँ, तो आपको कुछ इस तरीके से दिखाती, दिखाई जाती है। जैसे आप इसके अंदर आते हैं तो आपको दिखाई देता है पहला स्टॉक वाला सीन, जहाँ पर आपको स्टॉक्स के एक्सप्लोर करने का ऑप्शन दिखाई देगा। क्योंकि हमें mutual fund के एसआईपी का folio number देखना है तो आप mutual fund की तरफ चले जाएंगे। उसके बाद आपको जाना है ऊपर, देखिए एसआईपी, यहाँ पर एक लिस्ट है जिसमें एसआईपी लिखा हुआ है, उस पर चले जाइए। आपकी सारी की सारी एसआईपी यहाँ पर आपको नज़र आएगी। जिस भी एसआईपी, जिस भी mutual fund का folio number आपको चाहिए उस पर आपको क्लिक कर देने से इस, इसका मुझे folio number चाहिए, फिर इसका चाहिए, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद इसकी डिटेल्स मेरे सामने आ जाती हैं। थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करूँगा तो एक डिटेल्स का बटन मुझे मिल जाता है। इस पर क्लिक करने के बाद ही मुझे ऑटो पे लिंक किससे है, ऑटो पे आईडी क्या है, एसआईपी आईडी क्या है और folio number क्या है वो मुझे मिल जाता है। इस folio का, folio number का इस्तेमाल करके मैं डायरेक्टली वेबसाइट पे सीडीएसएल की अपने, अ, फंड की जानकारी ले सकता हूँ। बहुत सारे लोगों को टेंशन होता है ना कि भाई groww बंद हो जाएगा तो हमारे पैसे का क्या, तो groww के अंदर पैसे नहीं है, आपके mutual fund में लगे हुए हैं, जिस, जिसको आप सीडीएसएल की वेबसाइट से भी देख सकते हैं ये folio number की मदद से। तो ये लिख कर आप रख लीजिए। और वो कैसे करते हैं उसके लिए भी एक वीडियो चैनल पे ऑलरेडी पड़ा हुआ है, सीडीएसएल पे कैसे सर्च करेंगे तो वो भी देख लीजिएगा। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा मुझे, अगर अच्छा लगा है तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you.